तो इससे पहले हमने बात किया था सिंक्रोनाइजिंग करंट के बारे में। हमने बात किया था कि अगर हम लोग ऑल्टरनेटर को पैरेलली चला रहे हैं तो ऐसे केस में जो ऑल्टरनेटर है वो किसमें होना चाहिए? सिंक्रोनाइजेशन में होना चाहिए। अगर ऑल्टरनेटर अगर सिंक्रोनाइजेशन में नहीं होते तो ऐसे केस में होगा क्या, एक करंट आ जाएगा जिसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं सिंक्रोनाइजिंग करंट, और वो जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो ऑल्टरनेटर को सिंक्रोनिज्म में रखने की कोशिश करेगा। और हमने डिस्कस किया था कि जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो एग्जिस्ट करता है, अराइज करता है किसके वजह से, ई एम एफ के डिफरेंस के वजह से, राइट। तो हम लोग बात करने वाले Synchronizing Power के बारे में और सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क के बारे में, और साथ ही साथ बात करेंगे Synchronizing Power कोएफिशिएंट और सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क कोएफिशिएंट के बारे में। तो सबसे पहला यहाँ पर हमें पता होना चाहिए सिंक्रोनाइजिंग करंट के बारे में। तो to keep machine in synchronism in parallel operation of alternator, alternator के पैरेलल ऑपरेशन में मशीन को सिंक्रोनिज्म में रखने के लिए एक करंट एग्जिस्ट करता है जिसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं सिंक्रोनाइजिंग करंट, राइट। तो अगर ऑल्टरनेटर अगर सिंक्रोनाइजेशन में नहीं है तो जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो क्या करेगा, जो ऑल्टरनेटर है उसे सिंक्रोनाइजेशन में लाने की कोशिश करेगा। हमने डिस्कस किया था कि सिंक्रोनाइजेशन का मतलब क्या है। अगर दो ऑल्टरनेटर अगर पैरेलली चल रहे हैं, दोनों का ई एम एफ सेम है, दोनों सेम पावर डिलीवर कर रहे हैं, दोनों सेम पावर फैक्टर पर ऑपरेट कर रहे हैं, तो इसका मतलब दोनों जो ऑल्टरनेटर है वो किसमें, वो सिंक्रोनाइजेशन में, राइट। अगर दोनों ऑल्टरने-, ऑल्टरनेटर के बीच का अगर ई एम एफ अगर अनइक्वल होता है, राइट, तो ऐसे केस में जो ऑल्टरनेटर है वो सिंक्रोनाइजेशन में नहीं होगी। तो जब ई एम एफ अनइक्वल होगा, ई एम एफ में डिफरेंस होगा, तो ऐसे केस में जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो एग्जिस्टेंस में आ जाएगा और वो जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो अल्टरने-, दोनों ऑल्टरनेटर को सिंक्रोनाइजेशन में लाने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग सिंक्रोनाइजिंग करंट के इफेक्ट के बारे में बात करें तो जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो ई एम एफ के डिफरेंस के वजह से एग्जिस्ट करता है, राइट। ई एम एफ डिफरेंस के वजह से सिंक्रोनाइजिंग करंट आता है, और ये जो सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो ई एम एफ के डिफरेंस को कम भी करता है, जिसकी वजह से दोनों जो ऑल्टरनेटर है वो सिंक्रोनाइजेशन में आ जाते हैं, राइट। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं जो सिंक्रोनाइज, सिंक्रोनाइजिंग करंट है वो जिस रीज़न के वजह से आता है उसी रीज़न को क्या करता है, अपोज करता है। तो सिंक्रोनाइजिंग करंट के साथ जो एसोसिएटेड जो पावर होता है उसी को ही हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनाइजेशन पावर, और जो एसोसिएटेड जो टॉर्क होता है उसी को ही हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनाइजेशन टॉर्क, सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें synchronizing current keep two machine in synchronize, synchronization. जो सिंक्रोनाइजिंग करंट होता है वो दो मशीन को सिंक्रोनिज्म में रखता है या फिर बोल सकते हैं सिंक्रोनाइजेशन में रखता है, जिसके वजह से होता क्या है, टॉर्क जो कि दोनों स-, अ, अ, जैसे कि हमने डिस्कस किया सिंक्रोनाइजेशन की वजह से होगा क्या, हमने डिस्कस किया था सिंक्रोनाइजेशन की रिक्वायरमेंट क्या है। जब हम लोग मशीन को पैरेलली ऑपरेट करते हैं तो जो मशीन है वो सिंक्रोनाइजेशन में होना ज़रूरी है, अदरवाइज जो मशीन है उसको हम लोग पैरेलली नहीं चला पाएँगे। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया जो सिंक्रोनाइज, सिंक्रोनाइजिंग करंट होता है दो मशीन को सिंक्रोनिज्म में रखता है, जिसकी वजह से टॉर्क जो कि एसोसिएटेड होता है सिंक्रोनाइजिंग करंट के साथ उसको हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क, और पावर जो कि एसोसिएटेड होता है सिंक्रोनाइजिंग करंट के साथ उसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power.
यहाँ पर अभी हम लोग बात कर लेते हैं प्लस Synchronizing Power कोएफिशिएंट के बारे में भी। Synchronizing Power कोएफिशिएंट का मतलब क्या होता है? Rate at which real power changes with respect to power angle. जो रियल पावर का जो चेंज होगा पावर एंगल के रेस्पेक्ट में, उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power कोएफिशिएंट। तो जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है उसको हम लोग शो करते हैं पी सब स्क्रिप्ट में एस वाई से, और ये बराबर में होता है rate of change in real power. जो रियल पावर है उसको हम लोग शो करते हैं पी से। तो जो synchronizing current, Synchronizing Power coefficient, ये बराबर में होगा rate of change in real power with respect to power angle, right. With respect यहाँ पर ये जो डेल्टा वो हमें इंडिकेट करता है पावर एंगल। तो यहाँ से हमने समझा Synchronizing Power कोएफिशिएंट का मतलब क्या होता है, जो रियल पावर में जो चेंज होगा पावर एंगल के रेस्पेक्ट में, उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power कोएफिशिएंट। और अगर हम लोग Synchronizing Power कोएफिशिएंट की यूनिट के बारे में बात करें तो इसकी जो यूनिट होती है वो होती है वाट पर इलेक्ट्रिकल रेडियन। यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है वो हमें इंडिकेट करती है मैग्नेटिक कपलिंग किसके बीच में, स्टेटर और रोटर के बीच में। स्टेटर और रोटर के बीच में जो मैग्नेटिक कपलिंग है अगर वो स्ट्रांग होती है तो जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है वो ज़्यादा होगा। Synchronizing Power कोएफिशिएंट का हमें इसका मतलब जो स्टेटर और रोटर के बीच की जो मैग्नेटिक कपलिंग है वो वीक है। तो जो मैग्नेटिक कपलिंग होती है स्टेटर और रोटर के बीच की वो प्रोपोर्शनल होती है Synchronizing Power कोएफिशिएंट के साथ, राइट। तो if synchronizing power coefficient is high, अगर Synchronizing Power कोएफिशिएंट अगर ज़्यादा होता है तो जो मैग्नेटिक कपलिंग होगी स्टेटर और रोटर के बीच की वो कैसी होगी, हाई होगी या फिर बोल सकते हैं स्ट्रॉन्ग होगी। अगर मैग्नेटिक कपलिंग स्टेटर और रोटर के बीच की अगर वीक है तो जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है वो कम होगा। ओवर एक्साइटेड मशीन के केस में जो मैग्नेटिक कपलिंग होती है स्टेटर और रोटर के बीच की वो स्ट्रॉन्ग होती है, जिसकी वजह से जो ओवर एक्साइटेड मशीन का जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट होता है वो हाई होता है। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ से हम लोग मशीन की स्टेबिलिटी के बारे में भी डिफाइन कर सकते हैं। अगर Synchronizing Power कोएफिशिएंट अगर ज़ीरो के कंपैरिजन में अगर ज़्यादा होता है तो इसका मतलब क्या है, हमारी जो मशीन है वो स्टेबल है, right. The condition for synchronous machine is to be stable. जो सिंक्रोनस मशीन की स्टेबिलिटी के लिए कंडीशन क्या है कि जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है वो ग्रेटर होना चाहिए ज़ीरो के कंपैरिजन में। तो Synchronizing Power कोएफिशिएंट के रेस्पेक्ट में भी हम लोग जो सिंक्रोनस मशीन है उसकी स्टेबिलिटी के बारे में बता सकते हैं। अगर Synchronizing Power कोएफिशिएंट अगर ज़ीरो के कंपैरिजन में अगर ज़्यादा होता है तो इसका मतलब क्या है कि हमारी जो सिंक्रोनस मशीन है वो स्टेबल स्टेट में, राइट। सिमिलरली अभी बात कर लेते हैं, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अभी हमें एक्चुअल डेफिनेशन समझ में आएगा Synchronizing Power का एक्चुअल डेफिनेशन है क्या। By changing power angle extra amount of power which is generated by a system that power is known as synchronizing power. तो जैसे कि हमने डिस्कस किया Synchronizing Power का जो एक्चुअल स्टेटमेंट है वहाँ पे यहाँ पर पता चल गया। पावर एंगल को चेंज करने पर, पावर एंगल को चेंज करने पर by changing power angle extra amount of power जो कि जनरेट करेगा हमारा सिस्टम ऑल्टरनेटर, तो जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ पावर है उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power.
तो Synchronizing Power को हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं, अगर हमें एक्सटर्नल पूछता है Synchronizing Power क्या है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं पावर एंगल चेंज होने पर एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ पावर जो जनरेट होती है उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power. और जो Synchronizing Power है वो सिंक्रोनाइजिंग करंट के साथ एसोसिएटेड होती है। अगर हम लोग Synchronizing Power का मैथमेटिकल रिलेशन कंसिडर करें तो जो मैथमेटिकल रिलेशन होगा हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा। यहाँ पर हम लोग Synchronizing Power, Synchronizing Power के बारे में बात कर रहे हैं। Just wait for a second. इससे पहले हमने बात किया था Synchronizing Power कोएफिशिएंट के बारे में। Synchronizing Power कोएफिशिएंट हमें क्या बोल रहा था, जो रियल पावर में जो चेंज था पावर एंगल के रेस्पेक्ट में वो था Synchronizing Power कोएफिशिएंट। और हमने ये देखा था कि जो Synchronizing Power कोएफिशिएंट है वो हमें इंडिकेट करता है मैग्नेटिक कपलिंग स्टेटर और रोटर के बीच में कितनी स्ट्रॉन्ग है और कितनी वीक है। और जो Synchronizing Power वो है क्या, जो Synchronizing Power है वो ये है पावर एंगल चेंज करने पर जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ पावर हमारा सिस्टम जो जनरेट करेगा उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power. Synchronizing Power के लिए अगर हम लोग मैथमेटिकल रिलेशन कंसिडर करें तो जो मैथमेटिकल रिलेशन होगा हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा। Synchronizing Power is equal to यहाँ पर ये Synchronizing Power कोएफिशिएंट और यहाँ पर ये हमें जो डेल्टा डेल्टा जो दिखाई दे रहा है यही चेंज इन पावर एंगल। तो यहाँ पर ये पी सब स्क्रिप्ट में ऐसी है क्या, यह है Synchronizing Power. और ये वाला जो टर्म है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं Synchronizing Power कोएफिशिएंट। और यहाँ पर ये वाला जो टर्म है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं चेंज इन पावर एंगल। यहाँ पर अगर हम लोग देखें synchronizing power flow from generator to bus and from bus to generator to maintain the speed of synchronous machine at N S. जो Synchronizing Power, जो Synchronizing Power है वो फ्लो करता है जनरेटर से बस और बस से जनरेटर के बीच में, ताकि जो सिंक्रोनस मशीन की जो स्पीड है वो एन एस पर ही हो, राइट। तो ये जो सिंक्रोनस मशीन की जो स्पीड है उसे एन एस पे रखने के लिए जो Synchronizing Power का जो फ्लो है वो जनरेटर से बस, बस, बस से जनरेटर हो रहा होता है, Synchronizing Power का फ्लो। यहाँ पर सिमिलरली भी बात कर लेते हैं सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क के बारे में। सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क का मतलब क्या होता है? Torque required by machine to keep speed constant is known as synchronizing torque. Torque जो कि मशीन को लगेगा स्पीड को कांस्टेंट रखने के लिए, तो जो टॉर्क होता है उसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क। जो सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क होता है वो बेसिकली एडिशनल टॉर्क होता है। और मैथमेटिकल रिलेशन अगर हम लोग कंसिडर करें सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क का, तो जो सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क का जो मैथमेटिकल रिलेशन है कुछ इस तरीके से मिलता है। Synchronizing torque is equal to, और यहाँ पर ये टी सब स्क्रिप्ट में एस एस वाई है क्या, यह है सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क कोएफिशिएंट, और यहाँ पर ये जो डेल्टा डेल्टा ये है क्या, ये है change in power angle, right. तो synchronizing power and synchronizing torque are transient. तो यहाँ पर हमने बात किया सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क का मतलब क्या होता है। टॉर्क जो कि मशीन को चाहिए होगा मशीन की स्पीड को कांस्टेंट रखने के लिए जो टॉर्क होता है उसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क। और जो सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क होता है वो एडिशनल टॉर्क होता है, और ये सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क का मैथमेटिकल रिलेशन होता है। ये जो टी सब स्क्रिप्ट में एस वाई हमें इंडिकेट कर रहा है सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क कोएफिशिएंट। यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Synchronizing Power और जो सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क है ये बेसिकली नेचर में कैसे होते हैं, ये बेसिकली ट्रांजेंट होते हैं नेचर में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये ट्रांजेंट इसलिए होते हैं क्योंकि अगर हम लोग देखें ये एग्जिस्टेंस में आते हैं जब सिस्टम में किसी भी तरीके का मैकेनिकल डिस्टर्बेंस होता है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जब सिस्टम हमारा अनस्टेबिलिटी की तरफ जाता है तो जो Synchronizing Power और जो सिंक्रोनाइजिंग टॉर्क है वो एग्जिस्टेंस में आता है। और इनका जो नेचर होता है वो कैसा होता है, ट्रांजिएंट नेचर होता है।